सभी आंगनबाडी सेविका सहाय का मिनी बहनों का अपने आल इंडिया आंगनबाडी नियूस चनल की आज साम साथ बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है भायो बहनों आज आप सब के लिए प्री प्राइमरी का एक नया आदेश लेकर के आया हूँ ये आदेश आप देख रहे हैं ये 30 अक्टूबर को उत्तर प्रदेश में महा नदेशक इस्कूल सिच्चा एवं राज परियोजना नदेशक कारयाले से जारी किया गया है और उत्तर प्रदेश के उप सिच्छा नदेशक प्राचार जिला सिच्छा एवं प्रसिच्छन संस्थानों को उत्तर प्रदेश के समस्त जनपदों के लिए भेजा गया है और जिला बेसिक सिच्छा अधिकारियों को भी जनपद में जो है समस्त जिलों में उत्तर गत्विदी आधारित कलेंडर मैनुवल पर आंगन बाड़ी कारिकरतियों के छमता सम्वर्धन के लिए जन्पद एवं बलाक इस्तरिय तीन दिवसिय अभुमुखी करण कारिसाला के सम्बंद में है तो कुल मिलाकर के कहना ये है कि बामन सप्ता का जो गत्विदी कलेंडर है उन गत्विदीयों के आधार पर आप सब का छमता सम्वर्धन किया जाएगा यानि आपको ट्रेनिंग कुल मिला करके दी जाएगी तीन दिन की ताकि आप लोग उसमें अच्छे तरीके से बच्चों को सिखा पाएं तो आएए इस जानकारी को पूरा देखते हैं आने वाल देनांक 18.9.2023 का संदर्ब ग्रहण करें उपर्युक्त विस्यक जन्पद स्तरीय रिसोर्स परसन अबमुखी करण कारिसाला का आयोजन राज्य सैचिक प्रमंधन एवं प्रसिच्छन संस्थान सीमेट प्रयाग राज में देनांक 25.9.2023 से 9.10.2023 के मद्य पूर्ण किया चुका है उपरोक्त के क्रम में सीमेट प्रयाग राज द्वारा प्रसिच्छित संदर्ब दाताओं द्वारा जन्पद इस्तर पर बलाक इस्तरीय संदर्ब दाता का अभमुखी करण किया जाएगा बलाक इस्तर पर उक्तानुसार प्रसिच्छित बलाक इस्तरीय संदर्ब दाताउंद्वारा आंगन बाड़ी कारकरती का प्रसिचड प्रारंब किया जाएगा जन्पदिस्तर एवं ब्लाकिस्तर पर प्रसिचड समय सारडी एवं दिसा नर्देश भी निमनवत हैं जन्पदिस्तर पर कारसाला 30 अक्टूबर से 10 नवंबर के मद्ध होगी और ब्लाकि यहां देख सकते हैं जिसके लिए बताया गया कि जन्पदिस्तर एक कारसाला है तू सीमेट प्रियाग राज द्वारा प्रसिचित संदर्ब दाताओं की जो सूची है वो भी प्रसिचित की जा रही है प्राचारे जिला सिच्चा एवं प्रसिच्चड संस्थान की प्रसिच्चड के पूर्व निमनांकित विवस्थाएं भी प्रसिच्चड के सुचारू रूप से संचालन के लिए पूंड की जाए यानि जो ट्रेनिंग होगी उसको लेकर के पहले क्या-क्या विवस्थाएं होनी है तो उन विवस्थाओं में देखे क्या-क्या है जिसम पर ये से लिए जरूरी है ताकि आप सबको वहाँ वीडियो सुरूप यानने कोई भी जो informative चीज़ें होंगी वो बड़ी सी projector screen के जरिये आपको अच्छे से समझाई जाएंगी इंटरनेट कनेक्टिटी होनी चाहिए जनरेटर होना चाहिए मानलो लाइट नहीं आ रही तो वो projector screen को चलाने के लिए जनरेटर की भी विवस्था हो प्रतिभागियों की बैठक विवस्था के लिए पर्याप्त फरनीचर हो तो यहाँ पर बात फरनीचर की की गई है लेकिन आप देखते हैं काफी जगए फरनीचर की जगए बहनों को टाट पट्टियों पर बिठा दिया जाता अब ऐसे में विभाग इस बारे में थोड़ा सोचे और आप बहनों भी यहाँ पर देख सकती हैं कि प्रतिभागियों की बैठक विवस्था के लिए पर्याप्त फरनीचर की बात की जा रही है और फरनीचर में आ कहने के लिए तो जो हर तरह का फरनीचर में आ जाएगा ल अच्छ पेजल की भी विवस्था वहाँ पर होनी चाहिए हैंड वास एवं सेनेटाइजर की भी विवस्था होनी चाहिए और प्रतिभागी में लिखा गया है कि प्रतेक विकास खंड से दो नोडल सिचक संकुल और बाल विकास सेवा पुष्टाहार भाग से दो सुपरव प्रतिभागी के रूप में रहेंगी अब मुखी करण कार्यसाला में एक बैच में अधिक्तम 50 प्रतिभागी ओं की विवस्था भी की जाएगी minute to minute कारिकम में लिखा गया कि उपर्युक्त कारिसाला तीन दिवसी है जिससे संबंधित दिवसवार minute to minute कारिकम संलगन करके प्रेसित किया जा रहा है जिसके लिए संलगनक दो दिया गया है अभी हम संलगनक दो भी आपको इस विडियो में दिखाएंगे राजिस्तर पर प्रसिचित डायेट मिंटर यानि संबंधित डायेट जिनके द्वारा कारिसाला के प्रतेक दिवस का अभिलेखी करण कराया जाएगा तथा कारिसाला के मुख्य बिंदूओं को संबलित करते हुए एक संचिप्त आख्या प्राचारे जलासिच्चा प्रसिच प्राप्त किया जाएगी अब मुखी करन कारिकसाला के सभी सत्रों का समय बद्ध अनुपानन भी सुनिशित किया जाए साथी कारिसाला के लिए आवस्यक मुद्रित सामागरी प्रसिचर मैनुवल आदी जन्पदों को सीमिट प्रयागराज द्वारा उपलब्द कराए जाएंगे एवं अन्निसामागरी जैसे पुस्तकें के लिए परयोजना काराले समगर सिच्चा से संपर्ग करते हुए प्राप्त किया जाना भी आपेच्चित होगा प्रतेक प्रतिभागी को कलेंडर, मैनुवल, लेटर पैड, पिन एवं फोल्डर बैग, इन सब की उपलब्दता भी सुनश्चित की जाएगी तो आप देखेगा यहाँ पर यह सब बाते लेकी गई वहीं बलाक इस्तरी अबमुकी करण कारिसाला से सम्मंदित दिसानरदेश भी आए हैं कि जन्पद इस्तरी कारिसाला एवं बलाक इस्तरी जो कारिसाला इनके मद्दे दस दिवसों का अंतराल भी रखा जाएगा उक्त का उदेश यह है कि जन्पद इस्तर पर प्रसिच्चित संदर्बदाता ब्लाक इस्तरी कारिसाला है तू समस्त विवस्थाएं भी सुनिश्चित करा ले जिलाप सिच्छा एवं प्रसिचर संस्थान द्वारा प्रसिचित किये गए जो ब्लाक हैं इस तरी संदर्वदाता ब्लाक सिचरी कारिसाला इनमें को लोकेटेड आंगनबाडी केंद्रों की आंगनबाडी कारकरता के लिए उनमुखी करड तीन दिवसिय कारिसाला संपन करा प्रसिछडार्थी आंगनबाडी कारकरती की सूची ब्लाक वार सलगनग तीन के अनुसार सलगन करके प्रिसित है और खंड सिच्चा दिकारी का दायत होगा कि ब्लाक इस्तरी कारिसाला की पूर में तैयारियां निम्नमस सुनिश्चित की जाएं तो आएए देखते हैं क्या पर लिखा गया है ब्लाक की स्तरी यानि आंगनबाडी बेहनों के स्तर की जो कारिसाला होगी प्रसिचड की उसमें क्या क्या होना चाहिए उसमें भी मुझे सेम टू सेम चीजे दिखाई दे रही हैं लैप्टॉप प्रोजेक्टर और स्क्रीन के साथ इंटरनेट कनेक्टि जनरेटर प्रतिभागियों की वेठक के लिए पर्राब फरनीचर स्वच क्रिया सिल सोचाले स्वच पेजल की विवस्था हैंड वास एवं सेनिटाइजर की विवस्था प्रतिभागी में सनलगनक तीन के रुसार आंगनबाडी कार करता प्रतिभागी के तौर पर इसमें तो ये आंगनबाडी बहनों आप सब के लिए जो नियम है वो ये वाले हैं अब साथी अबमुकी करण कारिसाला में एक बैच में अधिक सम जो है पच्चास प्रतिभागियों की विवस्था होगी और आगे लिखा गया मिनेट टू मिनेट कारिकम के बारे में कि उपरियु प्रसिचित नोडल संकुल का दाई तो है कि प्रतेग बैच के कारिसाला की संचिप्त रिपोर्ट तयार करें खंड सिच्चा धिकारी के माध्यम से प्राचार जिला सिच्चा प्रसिच्चर संस्थान जला बेसिक धिकारी सम्मंदित जन्पद को अपने उपलब्द इसके लिए राजिपरोजना काराले से नरधारित जेम बिड़ पर चेनित एलवन आपूर्ती करता द्वारा मैनुवल आपूर्ती ब्लाक इस्तर पर सुनिश्चित की जाए उक्त के तरिक्त अन्य समागरी यथा बिग बुक्स, प्राइमर कार्ड्स, खुसी की चौपाल औ और होलिस्टिक जो है रिपोर्ट कार्ड आदी का वितरड को लोकेटेड आगनबारी केंद्रों में किया जाना है जिसके लिए प्रतक से नरधेश निर्गत किये जाएंगे तो आप सब आगनबारी बहनें जो को लोकेटेड वाले केंद्रों की हैं यानि प्रात्मिक विद वित्तिय प्रावधान भी किये गए हैं अब क्योंकि इन कार्कमों के लिए खर्चा भी लगेगा तो वित्तिय प्रावधान में देखे क्या लिखा गया कि जन्पद इस्तरी के लिए ये लिखा गया है कारिसाला में प्रती प्रतिभागी रुपए 780 की दर से 3 दिवस के तीन करोड 96,27,000 रुपे की लिमिट जिला पर्योजना काराले को जारी की जा चुकी तो यहाँ पर आपने देखा एक चीज तो अच्छी मिली यहाँ पर जिले पर जो लोग जाएंगे उनके लिए देखो 780 रुपे कितने रुपे 780 रुपे आपने देखे हैं यहाँ पर प् 880 से 30 रुपे बस कम है अब कोई भी कारण हो सकते हैं जैसे वहाँ पर उनको मटरियल में कुछ अलग चीजे दी जाएं या प्रतिवागियों में कुछ अलग विवस्थाएं हो ऐसा हो सकता है तो इसलिए 30 रुपे का यह डिफरेंस आया है बाकी यहाँ पर बलाक इसतरी प अंतरगत संबंधित को दे होगा अवमुक्त धनरासी का उपभोग Financial Management and Procurement 2018 के प्रावधानों के अंतरगत किया जाए तता संबंधित वे PFMS पोर्टल प्रवंधन पर पूरु प्रात्मिक इसतर आके अंतरगत माह 9 दिसंबर के वे में अंकित किया जाए तो ये 9 दिसंबर म आपकी ट्रेनिंगे शुरू हो सकती है अभी आगे चलते हैं और देखते हैं लेटर में क्या क्या है संबंधित मद में किये गए उपभोग से संबंधित जो बिल बाउचर है आदी 15 जात जनपद एवं ब्लाकिस्तरी काराले में सरचित रखे जाएंगे ब्लाकिस्तरी प्र दायत तो दरसाए गए हैं जैसे प्राचारे डायट के दायत तो क्या हैं वो यहाँ पर दरसाए गए हैं आगे लिए चलती हैं आपके काम का बहनों हम दिखाते हैं जला बेसिक दिच्चा धिकारी और सहायक वित लेखा धिकारी के दायत तो दरसाए गए हैं और बात करें अगर यहाँ पर ये बलाकिस्तरी समिती के दाई तो क्या है तो बलाकिस्तरी समिती के दाई तो को हम लोग जान लेते हैं इनके अंतरगत चीजें क्या हैं जैसे बलाकिस्तरी समिती का दाई तो होगा कि प्रतेक विकास खंड में कारिसाला का अनुसर्वन करें और अनुसर्व प्रतेक कारिसाला के बैच में किसी भी स्थिती में 50 से अधिक प्रतिभागी भाग ना लें ये भी सुनिश्चित खंड सिच्छा दिकारी करेंगे कारिसाला के यथा आवस्यक फोटोग्राप आदी संकलीद करते हुए कारिसाला का एक एलबम बनाना भी कौन सुनिश्थ करेगा खंड सिच्चा दिकारी करेंगे खंड सिच्चा अधिकारी द्वारा सिच्चकों के मादम से सौर्ट वीडियो क्लिप बनाते हुए जिला सिच्चा प्रसिच्चर संस्थानों को भी उपलब्द कराई जाएंगी ये भी चीज़ें यहाँ पर मेंशन की गई है साथी इस तरह से पूरा एक ये मैटर आया है तो आंगनबाडी बहनों तीन दिवसी आपको प्रसिच्चर मिलना है विजय किरन आनंद राज परयोजना निदेशक समगर सिच्चा उतरपदेश से उन्होंने लेटर जारी किया तो सिच्चा उभाग की तरप से आप सब का तीन दिवसी अभिमुखी करण होना है अब ऐसे में राज इसतरी संदर्ब दाता सूची भी आई है जैसे बात करें कौन से जिले की वहाँ पर प्रतिवागी का नाम क्या है पदनाम क्या है तो ये राज इसतरी है यहाँ पर नाम दिया गया कौन-कौन से जिले से कौन-कौन भाग ले रहा आंगनबाडी कारकरता का कलेंडर उसमें चमता समर्दन के लिए जिला बलाक इस तरी मास्टर टेनर जो है तीन दिवसी सेसन प्लान उनका वो आया है इसमें आप देख सकते हैं समय की बात अगर हम करें तो न नो बजे से दस बजे फिर उसके बाद दस बजे से साड़े दस बजे प्री टेस्ट होगा फिर सिच्छण पूर्व ECC अवधारणा पर प्रतिभागियों की समझ देखी जाएगी कितनी है फिर साड़े दस बजे से दस पैतालिस पर ECC संदर्ब में राष्टी सिच्छा नि 24 में ECC E के लिए रणीती और क्रियानिमेन पर चर्चा फिर 11.15 से 11.30 पर चाय के लिए ब्रेक वगरा होगा लंच वाला चाय वाला आप समझ लिए छूटा सा ब्रेक साथी 11.30 से फिर एक बजे जो चलेगा लंबा आंगन बाड़ी में एक दिन ये रहेगा जिसमें आंगन सब्ता के वारसिक कलेंडर पर पूरी चर्चा की जाएगी ये लंबा चलेगा फिर उसके बाद एक बजे से दो बजे क्या होगा फिर लंच होगा तो लंच होगा फिर होगा दो बजे से तीन बजे क्या होगा कलेंडर नरदेशिका का परिचय वो दरसाया गया तो कलेंडर कालेंडर नर्देसिका की आवस्यक्ता उद्दे से सरचना उपयोग इनके बारे में समझ विक्सित की जाएगी फिर तीन बजे से तीन बंदरा तक क्या होगा एने रेजैसर गतविदियां यहां पर मेंसिन की गई हैं किस तरह की हैं अगर किसी को पता हो तो कमेंड में बता सक सकते हैं साथी तीन पंदरा से चार पंदरा तक कलेंडर नर्देसिका का परिशे होगा कलेंडर नर्देसिका की आवस्यक्ता उद्दे से सरचना उपयोग इनके लिए समझ विक्सित होगी चार पंदरा से साड़े चार बजे तक फिर चाय के लिए ब्रेक होगा फिर साड़ चार से साड़े पांच केलेंडर नर्देसिका का उप्योग और अभ्यास होगा नर्देसिका में दिये गए विवरण एमम उसके साथ सामागरी की मैपिंग पर चर्चा होगी आधार पर जोए दिवसवार चक्रवार पाठ योजनाओं का निर्माड होगा फिर साड़े पांच से फिर 10 क्या होगा पिछले दिन का रीकैप किया जाएगा पिछले दिन में सीखने को याद करें और संचेप में कुईच के द्वारा ये सब 10 से फिर 11.45 तक समूग गतविदियां होगी अपनी सीख का पदलसन करेंगे फिर 11.45 से 12 में चाय ब्रेक होगा ये दूसरे दिन का मैं बता रहा हूँ तीन दिन होगा ना तो दूसरे दिन का अब 12 से एक के बीच क्या होगा प्रथम चक्र की गतविदियां और समाजिक एवं भावनात्मक विकास यहां पर दिये जाएंगे कलेंडर नर्दिसका के हिसाब से फिर एक बज़े से दो बज़े लंच होगा फिर साड़े चार से साड़े पांच बच्चों में सुरुवाती भासा का ज्यान बनना वो देखा जाएगा जैसे चहक हो गया प्राइमर कार्ट्स हो गया और कलांकूर हो गया पहल हो गया इन सब रिसोर्स का प्रयोग होगा और बच्चों को सुरुवाती भासा का ज्यान विक् यानि पिछले दिन क्या हो क्या हुआ वो सब याद कराया जाएगा एक तरह से दोबारा से रिवाइस कराया जाएगा साथी 10 बजे से 11.30 क्या होगा बच्चों में सुरुवाती संख्या का ग्यान बनाया जाएगा साथी साथ परिकलन, वंडर बॉक्स, कीट और पहल जैसे रिसोर्स का प्रयोग करके होगा फिर साड़े ग्यारा से बारा क्या होगा चाय ब्रेक होगा और उसके बाद में फिर जो है ये बारा बज़े से एक पंदरा तक कहानी और भावगित कराये जाएंगे बिग बुक है कहानी की किताबे जो सब हैं उनके अधार पर फिर एक पंदरा से दो पंदरा लंच होगा फिर दो पंदरा से तीन बज़े तक क्या होगा आडियो विजूल जो है कंटेंट दिखाया जाएगा तो उसमें डिजिटल समागरी सब दिखाई जाएगी तीन बज़े से चार बज़े समेकन इवं प्रतिक्रिया होगी तो यहाँ पर प्रतिभागी अपनी प्रतिक्रिया भी साजा करेंगे तो वो सब चीजे यहाँ पर इस तरह से मेंसन की गई वहीं सलगनक तीन में आप देखिए आंगनबाडी सेंटर ट्रेनिंग ब्लॉक लेवल के हिसाब से है यानि जैसे बात करें अगर आगरा जनपत की तो लिखाए नंबर आप ब्लॉक कितने सोला है तो नंबर आप प्रतिभागी जो रहेंगे वो 1054 रहेंगे तो उनकी संख्या आई यानि कौन से जले में कितने ब्लॉक है और कितने प्रतिभागी है इसका हिसाब किताब लगाया गया उसे हिसाब से फिर भजट भी तो आया इसलिए तो यहाँ पर ये पूरा मैटर दिया गया है कहाँ पर कैसा क्या सिच्वेशन है और भी चीज़े हैं डिस्टिक लेवल ट्रेनिंग के बारे में ब्लॉक लेवल ट्रेनिंग के बारे में सवांकरे सब दरसा दिये गए कैसे कैसे क्या होना है खेर उमीद है आप लोगों को ये जानकारी अच्छी लगी होगी गीता बहने माराजगन से जनुने जानकारी भेजी है बहन को भी धन्यवाद कल सुबह फिर आप लोगों को